हलो फ्रेंड एंड वेलकम टू प्रवीन गथूरिया किचन आज मैं आपके लिए लहसुनी अलू मिति की सबजी की रेसीपी लेकर आई हूँ यह देखे ऐसे करके बनाई है मैंने लग रही है न बहुत बढ़िया तो चलिए स्टार्ट करते हैं मैंने एक पैन लिया है उसके Okay इसके छिया है स्टेंग जांव Сबीट में के इसके पार समीित है आदिया से सबस्क्राइब के लिया मैंने आप सब्सक्राइऑ चेदा आशिक अड़िया मैं उसके अचिरा से बढ़ स्टेहिता है अब इसके बाद में ने 1 दाल मातिटा दाल हूं थे से गलीया ए यह कट आ जहां चलाओ बने हैं सबसी और बात है वही वही जाँ तरह साथे कर रहे हुए वहा है। आलु मेति था देखयों एक लिए बसक्षमिक थिकीबाए करें चाहँ ज़ए जाने कि उसा बता ही तरह साहँ क्ने practice collect तब पानि सुखा लेना अची तरह से कि अच्छी तरह से की के उच्रविज ऐख वैसे तो दर सब लैसुनी मेथी बनाते है है लेकिन मैंने यालू मेेती बनाई है ज़ीतो वीजिद 씨 आ कि मैं तूटेबल स्पून AUYL डाला कि मैने लेकिन मुझे थोड़ा यह जादा लगा तो मैंने कम कर दिया एवान näब सुन टैबल स्पून जीरा डाला हैं कि अंतर सब्सें जीरे लेनगे देखा बंदे का उद्टान् chant नहों यहां नहीत है own कि यहां के अलो में लाला तो इसको धालेू है यानि कि गारलिक जाहाँ आधा तरर दाले अभाव कर लिए इसके राय के लिए कई ये इसको भी हल्का साला शॉचा ऊते खंए पॵह जी नहां atenção कि भौ डाल रही हिर इंसके अंदर कि इसको भी सौटे कर लेंगे दो जैदा अशलनी कर नहीं अंदना और भौ जयाधा लाल नीं करना हलका सा गॉल्डवरियन नुजए ऑगा तो इसका मनद यह बूंग नंदना ् इसको भूर बून नहीं यह इसको कि दlio ही यह बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनती है सबजी आप चपाती के साथ खा सकते हो या किसी भी चीज के साथ आप इसको खा सकते हो ब्रेड के साथ भी अच्छी लगेगी हर चीज के साथ अच्छी लगेगी पराथा चपाती पूरी इसी के साथ भी खा सकते हो प्याद अब यह स में सौत्य हो गया है इसके बाद में तव मारे dallरे के लिए था मेंने मेडियम साइस के उनको कट कर लिया था फरी छॉप कर लिया इसका इसके बाद इसके भी चुल आ लेंगे इसके बाद salt डाल हुआ है, 1 teaspoon salt डाले मैंने इसके अंदर, 1 teaspoon देगी विच्टालिया मैंने इसके अंदर, 1 teaspoon turmeric powder डाले मैंने, 1 teaspoon अमचुर powder डाले मैंने, इससे बड़ा अच्छा टैंगी टेस्ट आता है, इसको असमसालों को मिक्स कर लेंगे, प्यास टमाटर के साथ, अच्छी तरह से, इसको मिक्स कर लेंगे, मसाले को, इसके बाद मैं इसके अंदर, थोड़ा सा पानी डाल रहे हूँ, ताकि ये सारी चीज़े, अच्छी तरह से, मिक्स हो जाए, और, मसाले अच्छी तरह से, भून जाए, अच्छी तरह से, भून लेंगे, इस मसाले को, डाला था Madison को इसी लिए डाला थाकि मिक्स हो जाइ मसाला अपस मेझा मुझा बुण 553 तॉड़ा die éc당 इसके बाद मैं से अंदर ते सूब गया इसके अंदर इसके अंदर कण बढ़ यह होई तोड़ा सा पानी डाला है पानी मैं सिरुलर्ट ये अच्छी तरह से इन सब को मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से जितना भूनें गryम उतना ही इंतना एसका थेश्ट आएगा है थे शुन रहे हों इसको मैं मांट शुका लेना है अब यह मैंने एक लिए भड़े चॉप कर लिया था इसको और मैंने एक बैड़े में इसको इसको आपक चुक आपक पक चुका है अब इसको मिक्स कर लिए मसाले के साथ, अब जो हमने मेथि फ्राई करी थी वो डाल रिए इसको भी मिक्स कर लेंगे, आलू मेथि को अची तरह से मिक्स कर लेंगे वैसे थो लैसों वाले आलू भी बनते है अलग से, अल McCarthy बनते हैं, बहुते बनते हैं अब मैं आलू मेथि बना रही हूं लैसों आलू मेथि यह रहे हूं अब मैं उसके उंदर मलाई डाल रहे हूं, वन lados mo Mic 2 दाला दे हूं कर दो दो कि अब इसको भी मिक्स कर लेंगे कि अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सब्सक्राइब इसको थोड़ा सबूल लेंगे अच्छी तरह से कर अब कुरियंडर पॉडर डाला हाफ टीज़्पून मैंने इसके लिए यह देखिए सब्जी ने ओयल चोड़ दिया है पैन चोड़ दिया अच्छी तरह से अब यह अलू भी गल चुके है इसको भून लेंगे थोड़ा सा जितना भूनेंगे उतना ही टेस्ट अच्छा आएगा यह देखिए बिल्कुल अब ड्राय हो चुकी है अब यह रेडी हो अब इसको सर्फ कर लेते हैं अब सर्विंग डिश लिया है उसके नदर डाल रहे हूं इसको अब देखिए लग रही है ना बढ़िया कितना अच्छा कलर आया इसका और खाने में उतनी ज्यादा टेस्टी है आप इसको बना के जरूर देखना और मुझे बताना क्या आपक और अगर आपको मेरी वीडियोज अच्छी लगते हैं तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दिजे और बला इकन भी प्रेस कर दिजे थाकि आपके पास नोटिफिकेशन आजा मेरी वीडियोज का एंड थैंक्यू सो मच पो मच